नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है M S S C notes में। तो दोस्तों आज हम आप लोग के सामने लेके आए हैं मुहावरों से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट या कह सकते हैं कुछ महत्वपूर्ण मुहावरे जो आपकी परीक्षा में कई बार आते ही हैं। और मुहावरे एक ऐसी चीज है जो आपकी हर परीक्षा में आते हैं, है ना। मतलब कोई भी परीक्षा देने जाएंगे तो उसमें मुहावरे आते ही आते हैं, चाहे आप class tenth का एग्जाम देने जाएं या यहाँ पे पी सी एस तक का आप एग्जाम देने जाएंगे तो मुहावरे आएंगे ही आएंगे। टी जी टी पी जी टी हो, चाहे रीट का एग्जाम हो, सुपर टेट हो, यू पी टेट हो, या पेट का एग्जाम हो, लेखपाल का एग्जाम हो, लगभग हर एग्जाम में मुहावरे आते हैं। तो हम लोग आज कोशिश करेंगे जो मुहावरे हर बार परीक्षा में आते हैं, पूछे जाते हैं, बार बार आते हैं, रिपीट करते हैं, तो उनसे संबंधित क्वेश्चंस का रिवीजन करेंगे। आपने ये मुहावरे जरूर सुन रखे होंगे, जो नहीं सुन रखे हैं वे सुन लेंगे और समझ लेंगे, ठीक है। तो शुरू करेंगे वीडियो, शुरू लेके लास्ट तक जरूर देखना है, स्किप बिल्कुल मत करना, क्योंकि हो सकता है जो भाग आप स्किप कर जाएं वही हो सकता है परीक्षा में आ जाए। तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पे पहली बार आए सब्सक्राइब करें, घंटी दबाएं ताकि नोटिफिकेशन रेगुलर मिले। और जितने भी बच्चे मेरे द्वारा ये जो बुक है, हमारी जो हिंदी की किताब है, जितने भी स्टूडेंट इच्छुक छात्र हैं ये किताब लेना चाहते हैं, ये स्क्रीन पे नंबर दिया है, इस नंबर पे व्हाट्सएप करें या कॉल करके आप इस बुक की बुकिंग करा सकते हो होम डिलीवरी के लिए। डिलीवरी चार्ज नहीं लगती है, सिर्फ बुक का चार्ज लिया जाएगा आपसे, ठीक है। तो चलिए तो शुरू करते हैं आज की क्लास। तो पहला क्वेश्चन यानी पॉइंट यहां पर अगर हम बात करते हैं तो यहां पर देखिए आंखों का तारा, थोड़ा स्पीड में चलेंगे, वीडियो बहुत ज्यादा लंबी नहीं होगी तो उसके लिए चिंतित ना हो, तो कोशिश करिएगा कि पूरा का पूरा वीडियो देख डाले। तो पहला है आंखों का तारा। किसी को हम लोग आंखों का तारा कब बनाते हैं? जब हम उससे बहुत ज्यादा प्रेम करते हैं, ठीक है। तो जब हम लोग किसी से बहुत ज्यादा प्रेम करते हैं, जो हमारे बहुत ज्यादा निकट होता है, उसको कहते हैं ये तो हमारे आंखों का तारा है, है कि नहीं। तो आंखों का तारा का मतलब होता है बहुत प्यारा। क्वेश्चन आपके एग्जाम में ऐसे ही पूछता है, डायरेक्ट देगा कि इस मुहावरे का अर्थ बताइए, ठीक है, वाक्य प्रयोग करके नहीं पूछेगा। आंखें बिछाना, कहते हैं मेरी आंखें, आंखें बिछाकर बैठना। जब हम किसी से बहुत ज्यादा प्रेम करते हैं, ठीक है, जब हम किसी से बहुत ज्यादा प्रेम करते हैं तो वो जब बहुत दूर से बहुत दिन बाद जब आने लगता है तो हम लोग क्या करते हैं, आंखें बिछाकर उसका इंतजार करते हैं, ठीक है। आंखें बिछाना मतलब उसका इंतजार करना, इंतजार करना या स्वागत करने के लिए बेचैन रहना, ठीक है। आंखों में धूल झोंकना, ठीक है। आपने शोले मूवी देखी होगी, शोले में क्या करता है अमिताभ बच्चन, गब्बर की आंखों में क्या करता है, धूल झोंकता है। और धूल झोंकने का मतलब क्या हुआ, धोखा देना, ठीक है। तो धूल झोंकने का अर्थ क्या निकल के आएगा, धोखा देना से। आग बबूला हो जाना, कहते हैं आग बबूला हो गया। आग बबूला कब होता है, जब कोई क्या करे एकदम गुस्सा दे, ठीक है, तो एकदम जब हद से ज्यादा क्या हो जाए, गुस्सा हो जाएगा, तो कहते हैं एकदम आग बबूला हो गया था।
आस्तीन का सांप, इसका मतलब क्या है, इसका अर्थ, तो इसका अर्थ है कपटी मित्र। देखो मित्र, मैं आज यहाँ पे जितने मुहावरे लिया हूं ये परीक्षा में आए हुए आए हुए हैं, चाहे आप इसकी शर्त लगा सकते हो मुझसे कि जितने भी मुहावरे होंगे किसी न किसी एग्जाम में आए ही हैं, ठीक है, और आएंगे भी, ये सत्य है कि परीक्षा में आएंगे भी। तो इसलिए आपको भले ही अगर ये हो सकता हो कुछ सरल लग रहा हो या ऐसा लग रहा हो कि ये तो पढ़ा हुआ है, तो स्किप करने की कोशिश मत करना, रिवीजन कर लो जल्दी से। तो यहाँ पर है आंखें दिखाना। आंखें दिखाने का मतलब क्या है कि एकदम, ठीक है, कहते हैं ना कि एकदम आंख दिखाना मतलब धमकाना, एक प्रकार से क्या हो गया कि हम उसको धमका रहे हैं। अगले पेज पे चलते हैं। अगला है आसमान टूट पड़ना। आसमान टूट पड़ने का मतलब क्या है, अचानक मुसीबत आ जाना, ठीक है। अरे कौन सा आसमान टूट पड़ रहा है, कौन सी मुसीबत आ जा रही है, ऐसे बोलते हैं ना। तो आसमान टूटने का मतलब क्या है, मुसीबत आना। आसमान पर दिमाग होना, दिमाग कहाँ है तुम्हारा, आसमान पे है, सातवें आसमान पे पहुंचे हुए हो, बोलते हैं ना ऐसा। तो इसका मतलब क्या है, बहुत ज्यादा अहंकारी होना। उसके बाद ईंट का जवाब पत्थर से देना, हम ईंट का जवाब पत्थर से देंगे, है कि नहीं। हाँ, कोई मुझे ईंट मारेगा तो मैं पत्थर मारूंगा, ठीक। तो ईंट का जवाब पत्थर से देने का मतलब है एकदम करारा जवाब देना। क्या देना, करारा जवाब देना। ईद का चांद होना, ईद का चांद कब आता है, साल में एक बार, यानी बहुत कम दिखाई देना। तो ईद का चांद मतलब क्या है, बहुत कम दिखाई देना। ईंट से ईंट बजाना, कहेंगे ईंट से ईंट बजा दिए तुम तो एकदम, है कि नहीं, एकदम मतलब कर दिए, तो ये क्या हो गया, ध्वस्त कर देना, एकदम एकदम उसको खत्म कर देना, दबा देना। उल्टे छुरे से मुड़ना, कहते उल्टा छुरा से मुड़ रहे हैं। जब मुड़ मुड़ मुड़ाने मुड़ने मतलब समझते ही नहीं, जब मुड़ मुड़ाने जाते हैं तो क्या करता है, छुरा लगा के एकदम साफ कर देता है बाल। अब उल्टा करके करेगा तो क्या बाल नहीं साफ होगा ना, तो क्या हो गया, मतलब ठग लेना एक प्रकार से। आगे देखो क्वेश्चन नंबर अगला कह रहा है उड़ती चिड़िया के पंख गिरना। अरे हम तो इतने तेज हैं कि उड़त चिड़िया के पंख गिर लेते हैं, ठीक है, बोलते हैं ना ऐसा। तो उड़त चिड़िया के पंख गिरने का मतलब कि अत्यंत चतुर होना, उड़ती चिड़िया के पंख गिरना। उसके बाद ऊंट के मुंह में जीरा होना, बहुत अधिक खाने वाले को छोटा सा थोड़ा सा एकदम तो कम देना, तो अधिक खुराक वाले को कम देना। एड़ी चोटी का जोड़ लगाना, इसका मतलब क्या है कि बहुत ज्यादा प्रयास करना, मतलब हद से ज्यादा जितना हो सके, ठीक है, उतना एकदम लगा देना कि आज तो एकदम फाड़ देंगे इसको। तो एड़ी चोटी का जोड़ लगाने का मतलब क्या है कि बहुत प्रयास करना, एकदम जी तोड़ मेहनत करना। अगला है ओखली में सिर देना। अब ओखली में सिर देने का मतलब क्या है कि अगर ओखली में तू अपन सिर दे देबे तो क्या हुई, ओखली में अगर सिर दे देंगे तो भैया फंस जाएगी कपरवा, ठीक है। तो ओखली में सिर देने का मतलब क्या हो गया, जानबूझकर मुसीबत मोल लेना, ठीक है। अगला है औंधी खोपड़ी का होना। औंधी खोपड़ी का मतलब क्या है, बेवकूफ होना, ठीक है, औंधी खोपड़ी मतलब बेवकूफ होना। अगला देखो कलेजा ठंडा होना, कहते थे अरे कलेजा एकदम जुड़ा गया कि नहीं, तो कलेजा ठंडा होने का मतलब क्या हुआ कि एकदम शांत हो जाना, ठीक है। कहते हैं जब होता है ना कि कुछ मिल जाता है उसके बाद होता है अब अब जुड़ाया तुम्हारा कलेजा, तो कलेजा ठंडा होने का मतलब क्या हुआ, शांत होना। कलेजे पर पत्थर रखना, देखो कलेजा कलेजा हमने कैसे छाटा है, आंख का था तो आंख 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 आंख, कलेजा है तो कलेजे, कलेजे से संबंधित जितने भी मुहावरे हैं ऐसे करके। कलेजे पर पत्थर रखना, दिल को मजबूत करके कोई काम करना। कलेजे पर सांप लोटना, कभी कभी कलेजे पर सांप भी लोट जाता है, तो मतलब क्या हो जाता है कि एकदम अंतर्दाह हो जाता है, एकदम भय के कारण एकदम कैसा हो जाए, एकदम शांत हो जाए, ठीक। कलेजा मुंह में आना, कहते हैं कि कलेजा मुंह में आ गया, इतना ज्यादा क्या हो गया, घबरा गया या डर गया। काठ का उल्लू होना, काठ का उल्लू का मतलब हो गया कि लकड़ी का उल्लू मतलब जो एकदम मूर्ख होगा, उसके लिए कहते हैं मूर्ख होना। उसके बाद है कान काटना, कहते हैं कान काट लिया, कान काटने का मतलब क्या हो गया, एक प्रकार से बहुत ज्यादा चतुर होना, ठीक है। कान काटना मतलब क्या है, चतुर होना। क्यों? क्योंकि वही है इंसान तुम्हारा कान काट लेगा जो बहुत ज्यादा चतुर होगा, है कि नहीं। आगे बढ़े, अगला देखो, कान खड़े होना मतलब सावधान हो जाना, ठीक है। कान खड़े होना मतलब सावधान हो जाना। देखो कुत्तों तो नहीं देखते एकदम कान एकदम टाइट कर लेते हैं जब कुछ इधर उधर सावधानी वाली मुद्रा में रहते हैं। काम तमाम करना, मार डालना, खत्म कर देना, एकदम टाटा बाय बाय करना। कुएं में बांस डालने का मतलब है बहुत खोजबीन करना। कुएं में बांस डालने का मतलब क्या हुआ, बहुत खोजबीन करना। कलई खुलना मतलब पोल खुलना, कलई खुल गई मतलब पोल खुल गई, सीक्रेट्स आउट। कलेजा फटना मतलब बहुत ज्यादा दुख होना। कीचड़ उछालना, बदनाम करना, ठीक। आगे देखिए, खून खौलना मतलब क्रोध आना। जब खून खौलता है कहते हैं मेरा खून खौल रहा है, मतलब गुस्सा हो रहा है। खून का प्यासा होना, प्राण लेने को तत्पर हो जाना। आज ये मैं उसके खून का प्यासा हूं, तो कैसे कहेगा, खून का प्यासा का मतलब कि मिल जाए तो बस उसको पकड़ के चीर दे, है कि नहीं। ऐसा होता है कि खून का प्यासा का मतलब। खाक छानना मतलब भटकना, खटाई में पड़ना मतलब व्यवधान आ जाना। गाल बजाना मतलब डींग हाँकना। गूलर का फूल होना बहुत ज्यादा दुर्लभ वस्तु, गुलरी के फूल कभी मिलत ना है, ठीक है। तो गूलर का फूल मतलब क्या होता है, जो बहुत ज्यादा दुर्लभ हो जाए, ठीक है, जिसका मिलना दुर्लभ हो। अगला देखिए, गांठ बांधना मतलब होता है याद रखना। जब हम कोई भी चीज को याद रखते कहते हैं गांठ बांध लेना। गुड़ गोबर कर देना, काम बिगाड़ देना। और घाट घाट का पानी पीना मतलब जो बहुत ज्यादा अनुभवी होगा, हर जगह घूमेगा, कहते हैं ना कि वो क्या है, घाट घाट का पानी पिया हुआ है। घी के दिए जलाना, जब बहुत ज्यादा एकदम खुशी का माहौल रहता है, उत्सव की तैयारी होती है, तो मतलब खुश है, घी के दिए जला रहा है। घुटने टेकने का मतलब हुआ हार मान जाना। और घड़ों क्या है, घड़ों पानी पड़ना, अच्छा घड़ों पानी बनना मतलब लज्जित हो जाना, ठीक है, मतलब पूरी तरीके से हम सरसार हो गया, पानी पानी हो गया, ठीक। पानी उतरना भी एक प्रकार से ऐसे कह सकते हैं, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में मैं इतना ही पॉइंट्स रखता हूँ, इतने मुहावरे रखता हूँ, क्योंकि मैंने पहले बोला है कि दस मिनट से ज्यादा की वीडियो नहीं रखेंगे, जिससे आप लोग बोर ना हो या ऐसा ना फील करेगा बहुत लंबा जा रहा है। तो इसका सेकेंड पार्ट तभी बनेगा जब इस वीडियो पे मिनिमम दो हज़ार लाइक्स आएंगी, ठीक है। तो इस वीडियो को जल्दी से दो हज़ार लाइक पार करिएगा, कमेंट करके जरूर बताइएगा कि वीडियो कैसी लगी, सेकंड पार्ट के लिए आना है कि नहीं आना है, या ऐसे ही काम चलना है बस, ठीक है, तो वो भी बता देना।
बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर लो, घंटी दबा दो। बाकी जिसको भी हिंदी की मेरी वाली किताब चाहिए जो मैंने शुरू में दिखाई है, ठीक है, हिंदी की किताब अगर ये वाली चाहिए आपको, या अगर आपको कोई कोर्स की तैयारी कर रहे हैं, किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो उसके लिए अगर कंप्लीट कोर्स चाहिए तो भी आप इसी नंबर पे संपर्क करके जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। बाकी आपका दिन शुभ हो, मिलते हैं कल की क्लास में। नमस्कार, जय हिंद।